हेलो दोस्तों, cipet online classes में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम ultra high molecular high density polyethylene के बारे में देखेंगे, यानी UHMHDPE के बारे में देखेंगे। ये क्या है, कौन से चीज़ से मिलके बना हुआ, इसका मोनोमर क्या है। तो बने रहिए हमारे साथ, वीडियो को एंड तक देखें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। ये जो हमारा UHMHDPE होता है ये ethylene फैमिली का मेंबर होता है, यानी ये ethylene से मिलकर बना होता है, ethylene से मिलकर बना होता है। आओ, ये पहला पॉइंट है, इसको हम लिख सकते हैं we the UHMDPE is made up of ethylene. अब ये बना किससे होता है, ethylene से बना होता है, प्लस इसमें हम पॉलीइथाइलीन, पॉलीथीन और ऑक्सीजन के मिक्सर से जब इसका होमोपॉलीमराइजेशन रिएक्शन होता है तब ये हमारा ultra high molecular high density polyethylene बनता है। यानी जो पॉलीइथाइलीन होता है, पॉलीइथाइलीन प्लस ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का जब हम रिएक्शन कराते हैं तो ये क्या होमोपॉलीमराइजेशन रिएक्शन होती है, उसके थ्रू हमें ये ultra high molecular high density polyethylene मिलता है। ये अब इसका मोनोमर क्या होता है, इसका मोनोमर जो होता है हमारा carbon hydrogen hydrogen carbon hydrogen hydrogen, ये एन टाइम्स, ये इसका मोनोमर होता है। ये HDPE यानी हाई डेंसिटी पॉलीथिलीन फैमिली का भी मेंबर होता है। कुछ प्रोडक्ट इसके भी बने होते हैं, इससे भी अटैच होके, यानी HDPE का। और नेचर में ये कैसा होता है, हार्ड इन नेचर होता है। जब इसको हम ब्रेक करते हैं तो ये पहले वाइट कलर की दरारें बनती हैं, फिर उसके बाद ये ब्रेक होता है। और ये जो इतना स्ट्रांग होता है, यानी एज कंपेयर टू 15 टाइम्स, यानी कार्बन स्टील के कंपेयर में ये उसके एवरेज 15 गुना अधिक स्टेबल होता है। As compare to 15 time more stable than carbon steel.
रेजिस्टेंस। अब ये इसका जो रिएक्शन होती है उसमें जो मेन कैटालिस्ट का यूज करते हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट है मेटालोसिन। मेटालोसिन क्या करता है, ये मेटालोसिन मेटालोसिन जो है इसकी स्टेबिलिटी को बढ़ा देता है। जैसे ये हमारा है कोई कंपाउंड, मेटालोसिन में जो जो इसके नाभिक होते हैं वो एक दूसरे से टाइटली बंधे होते हैं, जिसके वजह से ये, और जब मेटालोसिन उसमें प्रेजेंस हो जाता है तो टाइटली बॉन्डिंग की वजह से वो और स्टेबल हो जाता है। अब इसकी हम प्रॉपर्टी देखते हैं, इसकी प्रॉपर्टी क्या क्या है। इसकी डेंसिटी जो है वो ज़ीरो पॉइंट नाइन सेवन से density zero point nine seven gram per centimetre cubic होती है। और इसका जो मेल्टिंग पॉइंट होता होता है वो 130 से 136 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में वेरी करता है। हाई रेजिस्टेंस ऑफ एब्जॉर्प्शन, यानी एब्जॉर्प्शन है, ये एब्जॉर्प्शन नहीं है, एब्जॉर् एस I O N, यानी जब हम जो ultra high molecular high density polyethylene का अगर कोई भी प्रोडक्ट हमारा बना हुआ है तो अगर हम किसी खुरदरी चीज़ से अगर उस पर हम स्क्रैच करें, जैसे हमारा कोई भी चीज़ अगर खुरदरा हो उस पर हम अगर रफ करें, रगड़ें, तो उस पर जल्दी स्क्रैच नहीं आते हैं। जो ultra high molecular high density polyethylene plastic जो है इस पर आसानी से स्क्रैच नहीं आते हैं। और ये जो होता है नॉन टॉक्सिक इन नेचर होता है, यानी ये हानिकारक नहीं होता है। जो बहुत से प्लास्टिक होते हैं हमारे जहरीले होते हैं, जो बहुत से तरह के रोग बनाते हैं, ये नॉन टॉक्सिक है, इससे कोई हानि नहीं होती है। नो वाटर एब्जॉर्प्शन, यानी ये वाटर को भी एब्जॉर्ब नहीं करता है, जो पानी को ये एब्जॉर्ब नहीं करता है। और ये जो होता है सेमी क्रिस्टलाइन होता है, ये सेमी क्रिस्टलाइन होता है। अगर आपको जैसे एग्ज़ाम में अगर ये पूछता है कि about the discuss about the UHMHDPE, तो आप उसके बारे में पूरा एक सीक्वेंस में यहाँ तक पूरा डिराइव करेंगे प्रॉपर्टी तक। अब इसका यूज़ देख लेते हैं। यूज़ भी आपको पूरा उसमें बताना है। यूज़ जो है वो जनरली आपके जो वाइबा है उसमें भी पूछ सकते हैं कि इसका यूज़ कहाँ से होता है, किस चीज़ में इसका यूज़ होता है, क्या प्रोडक्ट बनाने में इसका यूज होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम इसका यूज़ देखते हैं। इससे जो हम बता बनाते हैं बो स्ट्रिंग। बो स्ट्रिंग जो हमारा, जैसे हम कोई टेस्ट ट्यूब लिए हैं उसको हम साफ़ करते हैं, तो जो हम ब्रश होता है, ब्रश को जब उसमें डाल के साफ़ करते हैं तो उसके रेसे टाइप बने होते हैं, जिसकी वजह से हमारा उसके अंदर की गंदगी साफ़ हो जाती है टेस्ट ट्यूब के अंदर की। तो वो जो रेसे बने होते हैं वो ultra high molecular high density polyethylene plastic के बने होते हैं वो रेसे। जनरली आप घरों में देखते होंगे जो छोटे बच्चों के बॉटल्स होते हैं, दूध पीने के बॉटल्स, उनको भी उसी से साफ़ किया जाता है। तो जो उसके ऊपर की वो रेसे बने होते हैं वो इसी के बने होते हैं। बॉडी ट्रांसमीटर जॉइंट पार्ट, जो हड्डियों की जगह पे कई कई बॉडी पार्ट्स भी इसके यूज होते हैं। और गियर, एक्सल एंड रोलर, ये भी तीनों चीज़ इसी से बनाए जाते हैं। पैरासूट, पैरासूट जानते हैं इस पर कितना हवा का प्रेशर रहता है, और पैरासूट भी ये काफ़ी मजबूत होने की वजह से पैरासूट भी इसी के बनाए जाते हैं। और जो हमारा क्लाइंबिंग इक्विपमेंट है, जैसे जो माउंटेन करते हैं, पहाड़ों पे चढ़ते हैं या क्लाइंबिंग करते हैं कहीं भी जो फिसलने के लिए, या और भी जो पहाड़ों पर चढ़ते हैं जैसे ऊंचे स्थान पे, तो वहाँ पे जो जनरली यूज होते हैं प्लास्टिक का, तो वहाँ पे इसी प्लास्टिक का यूज़ किया जाए जो क्लाइंबिंग इक्विपमेंट होते हैं, जैसे कुछ चुभा के कहीं चढ़ना है, या जो इसकी पकड़ अच्छी होती है और ये काफ़ी मजबूती की वजह से इसका यूज़ किया जाता है। उम्मीद करते हैं आपको पूरा पसंद आया होगा वीडियो और अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो कमेंट करिए। धन्यवाद।